नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel grip knowledge study point में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए करंट अफेयर से 50 महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आया हूं। वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि सारे क्वेश्चंस मैंने सेलेक्टेड और इम्पॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। हाल ही में जापान का फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो याद रखिएगा आप लोग, पी साईनाथ को सम्मानित किया गया है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य का रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य भारत का बावनवां बाघ अभ्यारण्य बन गया है? तो सही उत्तर हो जाएगा राजस्थान। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। हाल ही में मेंढक की एक नई प्रजाति यूकेलिप्टस कहाँ खोजी गई है? सही उत्तर हो जाएगा केरल में खोजी गई है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। 29 जून को कौन सा दिवस मनाया गया? 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया गया। याद रखिएगा, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया गया। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने पहले विकलांग या अंतरिक्ष यात्री को नियुक्त करने का निर्णय लिया है? तो ईशा ने लिया है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वर्ष 2021 की रिपोर्ट के मुताबिक कौन सा शहर कामगारों के लिए दुनिया का सबसे महंगा शहर बना है? तो अश्गाबात बना है, जो कि तुर्कमेनिस्तान में है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस देश ने हाल ही में टेलीविज़न पर जंक फूड के विज्ञापन दिखाने पर रोक लगाई है? तो याद रखिएगा ब्रिटेन ने लगाई है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ब्रिटेन ने लगाई है। अगला प्रश्न है, हाल ही में ओलंपिक ए कट में प्रवेश करने वाले पहले भारतीय तैराक कौन बने हैं? तो याद रखिएगा साजन प्रकाश बने हैं। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, साजन प्रकाश बने हैं पहले तैराक। अगला प्रश्न है, नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लैंगिक समानता सूचकांक 2020-21 में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? याद रखिएगा छत्तीसगढ़ को प्राप्त हुआ। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संजय कोठारी के स्थान पर केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीवीसी कौन नियुक्त किए गए हैं? तो याद रखिएगा सुरेश एन पटेल नियुक्त किए गए हैं। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, सुरेश एन पटेल नियुक्त किए गए हैं। अगला प्रश्न है, दिल्ली खेल विश्वविद्यालय डीएसयू की पहली कुलपति कौन बनी है? तो कर्णम मल्लेश्वरी बनी है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कर्णम मल्लेश्वरी दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की पहली कुलपति बनी है।
मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, राजस्थान ने शुरुआत की है मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना की। हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक कौन 100 साल में दुनिया के सबसे बड़े दानवीर बने हैं? तो जमशेदजी टाटा बने हैं। जमशेदजी टाटा दुनिया के सबसे बड़े दानवीर बने हैं। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस देश ने बिटकॉइन को अपने देश में वैध मुद्रा का दर्जा दिया है? तो याद रखिएगा आप लोग, अल सल्वाडोर ने बिटकॉइन को अपने देश में वैध मुद्रा का दर्जा दिया है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, अल सल्वाडोर ने। हाल ही में कौन वन प्लस की बियरेबल्स श्रेणी के लिए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? तो याद रखिएगा जसप्रीत बुमराह बने हैं। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, जसप्रीत बुमराह बने हैं। अगला क्वेश्चन है, फुटबॉल एसोसिएशन की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो डेबी हेविट को चुना गया है। डेबी हेविट को ऑप्शन ए सही हो जाएगा। डेबी हेविट को फुटबॉल एसोसिएशन की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। हाल ही में किस राज्य में दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित रबर प्लांट लगाया गया है? तो याद रखिएगा असम में लगाया गया है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। असम में दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित रबर प्लांट लगाया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2021 की पहली ट्रॉफी जीती है? तो याद रखिएगा न्यूजीलैंड ने जीती है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। न्यूजीलैंड ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2021 की पहली ट्रॉफी जीती है। अगला प्रश्न है, इजराइल के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नफ्ताली बेनेट को नियुक्त किया गया है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नफ्ताली बेनेट को इजराइल के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। याद रखिएगा आप लोग, नफ्ताली बेनेट को। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में युवाओं के लिए मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना शुरू की है? तो याद रखिएगा बिहार राज्य की सरकार ने हाल ही में युवाओं के लिए मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना शुरू की है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, बिहार राज्य की सरकार ने। अगला प्रश्न है, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने शुक्र ग्रह पर अपना पहला ऑर्बिटर इनविजन भेजने की घोषणा की है? तो याद रखिएगा ईसा ने की है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ईएसए ने शुक्र ग्रह पर अपना पहला ऑर्बिटर इनविजन भेजने की घोषणा की है। याद रखिएगा ईएसए ने। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 23 जून को मनाया जाता है। 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन आईएएफ में शामिल होने वाली जम्मू कश्मीर की पहली महिला फाइटर पायलट बनी है? तो याद रखिएगा मावया सूदन बनी है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। मावया सूदन जो है आईएएफ में शामिल होने वाली जम्मू कश्मीर की पहली महिला फाइटर पायलट बनी है। याद रखिएगा मावया सूदन बनी है। अगला प्रश्न है, फ्रेंच ओपन 2021 का पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता? तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच ने जीता। तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच ने फ्रेंच ओपन 2021 का पुरुष वर्ग का खिताब जीता। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फ्रेंच ओपन 2021 की महिला विजेता कौन बनी है? तो बारबोरा क्रेजिकोवा बनी है। बारबोरा क्रेजिकोवा फ्रेंच ओपन 2021 की महिला विजेता बनी है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा आप लोग। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस अफ्रीकी देश में स्थित ज्वालामुखी नीरागोंगो में विस्फोट के कारण शहर को खाली करना पड़ा? तो याद रखिएगा कांगो गणराज्य में। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, कांगो गणराज्य में स्थित ज्वालामुखी नीरागोंगो में विस्फोट के कारण शहर को खाली करना पड़ा था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वर्ष 2021 की वैश्विक शांति सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को 135वां स्थान मिला है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, भारत को 135वां स्थान मिला है वैश्विक शांति सूचकांक में। हाल ही में जारी ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2021 में किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो याद रखिएगा ऑकलैंड को प्राप्त हुआ है। ऑकलैंड को ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2021 में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ऑकलैंड। हाल ही में किसे भारत का नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया? तो अनूप चंद्र पांडे को नियुक्त किया गया। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अनूप चंद्र पांडे को भारत का नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस संस्था ने दुनिया की सबसे लंबी अंडर सी केबल परियोजना के निर्माण की योजना बनाई है? तो याद रखिएगा आप लोग, गूगल ने बनाई है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गूगल ने दुनिया की सबसे लंबी अंडर सी केबल परियोजना के निर्माण की योजना बनाई है।
अगला प्रश्न है, ओलंपिक में हिस्सा लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर एथलीट कौन बनी है? तो याद रखिएगा लॉरेल हबर्ड बनी है। लॉरेल हबर्ड लॉरेल हबर्ड जो है पहली ट्रांसजेंडर एथलीट बनी है ओलंपिक में हिस्सा लेने वाली। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस राज्य की फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया? तो याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश की फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व संगीत दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व संगीत दिवस 21 जून को मनाया जाता है। याद रखिएगा विश्व संगीत दिवस 21 जून को मनाया जाता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रारंभ की गई सेज परियोजना का संबंध किस मंत्रालय से है? याद रखिएगा सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय से है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय से सेज परियोजना संबंधित है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस अफ्रीकी देश में सेना द्वारा राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री को गिरफ्तार कर तख्ता पलट करने का प्रयास किया गया? तो याद रखिएगा माली में किया गया। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस भारतीय मूल की महिला ने वर्ष 2021 का यूरोपीय आविष्कारक पुरस्कार जीता है? तो सुमित्रा मित्रा ने जीता है। याद रखिएगा सुमित्रा मित्रा ने जीता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस बैंक ने कवच व्यक्तिगत ऋण योजना की शुरुआत की है? याद रखिएगा एसबीआई बैंक ने की है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। एसबीआई बैंक ने कवच व्यक्तिगत ऋण योजना की शुरुआत की है। हाल ही में किस संस्था के द्वारा देश के पहले नैनो यूरिया लिक्विड को लॉन्च किया गया है? तो इफ्को के द्वारा लॉन्च किया गया है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति कनाडा के उच्चतम न्यायालय में प्रथम अश्वेत न्यायमूर्ति बने हैं? तो महमूद जमाल बने हैं। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। महमूद जमाल कनाडा के उच्चतम न्यायालय के प्रथम अश्वेत न्यायमूर्ति बने हैं। अगला प्रश्न है, एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 की रैंकिंग में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश को प्राप्त हुआ है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने महिलाओं के टीकाकरण के लिए स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत की है? तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश सरकार ने महिलाओं के लिए टीकाकरण के लिए स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत की है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चित पुस्तक होम इन द वर्ल्ड के लेखक कौन हैं? तो होम इन द वर्ल्ड के लेखक प्रोफेसर अमर्त्य सेन हैं। याद रखिएगा प्रोफेसर अमर्त्य सेन हैं। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार के किस नदी पर डगमरा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? तो याद रखिएगा कोसी नदी पर। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कोसी नदी पर डगमरा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा आप लोग 20 जून को मनाया जाता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश में बर्ड फ्लू H10N3 strain से संक्रमित पहले व्यक्ति का मामला सामने आया है? तो चीन में सामने आया है। याद रखिएगा चीन में बर्ड फ्लू H10N3 strain से संक्रमित पहले व्यक्ति का मामला सामने आया है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश के प्रथम राष्ट्रपति रहे कैनेथ कोंडा का सत्तानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो जाम्बिया के राष्ट्रपति का सत्तानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में जहां वोट वहां वैक्सीनेशन नामक अभियान शुरू किया है? याद रखिएगा दिल्ली राज्य सरकार ने जहां वोट वहां वैक्सीनेशन नामक अभियान शुरू किया है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।